खाना बनाते बनाते गैस के जो बर्नर होते हैं वो जल जाते हैं, काले पड़ जाते हैं और उनके जो होल्स हैं वो बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से गैस की आँच जो है वो धीमी हो जाती है या लौ नहीं छोड़ती है। तो आज मैं आपको गैस के बर्नर को क्लीन करना बताऊँ। तो यहाँ पर मैंने गैस के दोनों ही बर्नर ले लिए हैं। तो मेरी जो गैस है काफ़ी पुरानी है, इसलिए इसमें लोहे के बर्नर हैं। हो सकता है आपके यहाँ पीतल के बर्नर हो। तो आप देख सकते हैं नीचे काफ़ी ज़्यादा इसमें कालापन आ गया है, ये जल गया है और इसके काफ़ी होल्स भी बंद हो गए हैं। आप देख सकते हैं कभी दूध गिर जाता है, चाय गिर जाती है या कुछ भी खाना बना रहे होते हैं तो होल्स बंद हो जाते हैं। तो इनको क्लीन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आज मैं घर पर ही बहुत आसानी से आपको इसको क्लीन करना बताऊँगी। तो आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा इससे नीचे जो जला हुआ पार्ट है वो निकल रहा है। तो चलिए अब हम जानते हैं इसको हम किस तरह से चुटकियों में क्लीन कर सकते हैं, वो भी बिना किसी मेहनत के, बिना समय गवाए। तो चलिए, तो इसके लिए हमने एक बर्तन लिया है और इसमें हम डालेंगे गरम पानी। पानी बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो लगभग मैंने दो गिलास के करीब गर्म पानी इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच सफ़ेद सिरका, जिसे आप विनेगर भी कह सकते हैं। अगर आपके पास सफ़ेद सिरका नहीं है तो आधा नींबू का रस डाल दीजिए, वही काम करेगा। अब इसमें हम बहुत ही स्पेशल चीज़ डालने वाले हैं, ये है इनो फ्रूट सॉल्ट। इनो में सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, जिसकी वजह से ये तेज़ी से रिएक्शन करता है और जमी हुई गंदगी, कालापन या जंग ऐसी जो प्रॉब्लम होती है ये सारी ख़त्म कर देता है। तो बहुत ही क्विकली वर्क करता है ये। तो इनो डालने से पहले हम इन दोनों ही गैस बर्नर को पानी में डाल देंगे। अब हम ऊपर से डालेंगे इसमें इनो। तो आपको धीरे धीरे चारों तरफ गिराते हुए इनो को डालना है और आप देख सकते हैं इनो कितनी तेज़ी से रिएक्शन कर रहा है। धीरे धीरे इनो पूरे पानी में मिक्स हो जाएगा और उसके जितने भी होल्स हैं वहाँ पर भी जा करके इसकी जमी हुई जो गंदगी है उसको निकाल देगा। तो आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से रिएक्शन कर रहा है। आप देखिए छोटे-छोटे से इसमें बबल्स जैसे ऊपर आ रहे हैं और थोड़ा सा हम गर्म पानी और डाल देते हैं ताकि जो गैस बर्नर है वो पूरी तरह से डूबे रहें, बाहर ना निकले रहें। अब हमें क्या करना है, हमें कुछ भी नहीं करना, बस इनको इसी तरह से पानी में डूबे रहने देना है 10-15 मिनट तक। तो आप देखिए, पहले तो मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि किस तरह से ये रिएक्शन कर रहा है। तो चलिए हम 2-3 मिनट बाद एक काम और कर लेते हैं कि इन गैस बर्नर को हम एक बारी पलट देंगे ताकि अच्छे से चारों तरफ से क्लीन हो सकें। तो चलिए हम इसको अच्छे से पलट देते हैं और अब हम इनको 5-10 मिनट के लिए डूबे रहने देते हैं। तो लगभग मुझे 10 मिनट हो चुके हैं और जो गैस बर्नर है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो चुके हैं। ये देखिए, अगर ये पीतल के होते तो आपको एकदम पीले दिखने लगते, लेकिन ये लोहे के हैं तो लोहा तो काला होता ही है, इसलिए ये पीले नहीं दिखेंगे। बट ये क्लीन हो चुके हैं, इनके जितने होल्स थे वो सारे खुल गए हैं। तो एक बारी इसको हम साफ पानी से क्लीन कर लेते हैं और फिर मैं आपको इनको पोंछ करके दिखाती हूँ कि इनके जितने होल्स बंद थे वो सारे खुल चुके हैं और ये काफ़ी अच्छे से क्लीन हो चुके हैं।
तो आप देख सकते हैं कि इसके जितने भी होल्स हैं सारे होल्स खुल गए हैं। मैं आपको चारों तरफ घुमा करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, एक भी होल्स इसका बंद नहीं है और, और इससे बिल्कुल भी गंदगी नीचे नहीं आ रही है। तो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसको आपको जला करके दिखाते हैं कि ये पूरी तरह से गैस जल रही है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि इसके सारे होल्स से लौ निकल रही है, बहुत अच्छे से ये क्लीन हो चुका है। तो इस तरह से आप भी घर पर गैस बर्नर क्लीन कर सकते हैं।